दोस्तों फाइनली आज भारत ने वो चीज बनाकर तैयार कर ली है जिसकी मदद से हम 100 सालों तक हैवी कैटेगरी के एयरक्राफ्ट कैरियर और कार्गो शिप को देश के अंदर ही बना पाएँगे और यहीं पर हम अपने सुपर एयरक्राफ्ट कैरियर को भी बनाने वाले हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि जल्द ही हमारी नौसेना की तरफ से INS Vishal को अप्रूवल दे दिया जाएगा। इस अप्रूवल के 8 से 9 सालों बाद यानी कि 2031 या फिर 2032 में हमारी नौसेना को INS Vishal मिल जाएगा। लेकिन शुरू में ये प्लान किया जा रहा था कि हम अपने INS Vishal को सुपर एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएँगे, लेकिन अभी इस प्लान को छोड़ दिया गया है। जो हमारा IAC 2 होगा, जिसको हम फ्यूचर में INS Vishal के नाम से जानने वाले हैं, उसको आईएनएस विक्रांत के बेसिस पर बनाया जाएगा। लेकिन जो हमारा IAC 3 होगा वो एक सुपर एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। सुपर एयरक्राफ्ट कैरियर वो कैरियर होते हैं जिनका डिस्प्लेसमेंट पैंसठ हजार टन से सत्तर हजार टन के बीच होता है। हमारी नौसेना को IAC 3 2040 के आसपास मिल पाएगा और ये वो समय होगा जब हम अपने आईएनएस विक्रमादित्य को रिटायर कर रहे होंगे और आईएनएस विक्रमादित्य की जगह पर ही हमारा IAC 3 सेना में शामिल होगा। और अब IAC 3 को बनाने को लेकर कोचिन शिपयार्ड ने एक ड्राई डॉक बनाया जा रहा है जो रविपुरम शिपयार्ड में होगा। और अब बताया यह जा रहा है कि कोचिन शिपयार्ड की तरफ से हमारे IAC 3 को इसी ड्राई डॉक के अंदर बनाया जाएगा। इस समय हमारी नौसेना के लिए जो IAC 2 यानी कि INS Vishal बनाया जाएगा वो एक सुपर एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं होगा। ऐसा इस वजह से किया गया है क्योंकि इस समय हमारी नौसेना का बजट थोड़ा टाइट है, लेकिन ये बजट इश्यू 2030 के बाद नहीं रहने वाला है क्योंकि लगातार भारत की इकोनॉमी ग्रो कर रही है। इसी वजह से आने वाले समय में हमको ये भी देखने को मिल सकता है कि हमारी तीनों ही सेनाओं के बजट को भी बढ़ा दिया जाए और अगर ये बजट बढ़ा दिया जाएगा तो काफी तेजी के साथ हमारी सेनाओं को हथियार भी मिलने शुरू हो जाएँगे। दो एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने का हमको ये फायदा होगा कि अगर फ्यूचर में हमारे किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर में कोई दिक्कत आ जाती है तो उसकी जगह पर हम अपने एक्स्ट्रा एयरक्राफ्ट कैरियर का इस्तेमाल कर लेंगे, क्योंकि अगर एक एयरक्राफ्ट कैरियर खराब हो जाता है तो उस कंडीशन में उसको ठीक करने में ही एक से डेढ़ साल का समय लग जाता है। इसीलिए हमारी नौसेना एक एक्स्ट्रा एयरक्राफ्ट कैरियर लेना चाहती है। जो हमारा IAC 3 होगा उसका डिस्प्लेसमेंट सत्तर हजार टन के आसपास होगा और इस एयरक्राफ्ट कैरियर में हम ईमल्स टेक्नोलॉजी यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्च सिस्टम का इस्तेमाल करने वाले हैं। इस टेक्नोलॉजी में जो एयरक्राफ्ट कैरियर बनाए जाते हैं वो सामने से बिल्कुल फ्लैट होते हैं और ईमल्स टेक्नोलॉजी को आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि इस टेक्नोलॉजी में एक फाइटर जेट को गुलेल की मदद से फायर किया जाता है। IAC 3 के आने की वजह से आप ये चीज भी कंफर्म समझिए कि हमारी नौसेना को भविष्य में 100 TEDBF की जरूरत पड़ने वाली है और साल 2031 वो साल होने वाला है जिस समय हमारी नौसेना के पास INS Vishal भी आ जाएगा और हमारा TEDBF भी प्रोडक्शन के लिए पूरी तरीके से तैयार होगा, जिससे ये बात साफ है कि भविष्य में हमारी नौसेना की तरफ से 100 की संख्या में TEDBF को भी खरीदा जाएगा।
और ऐसा करने के बाद भारत उस एलिट ग्रुप में शामिल हो जाएगा जिसके पास एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने की कैपेबिलिटी भी मौजूद होगी और उस पर तैनात करने के लिए फाइटर जेट को बनाने की कैपेबिलिटी भी मौजूद होगी। और जो ये नया ड्राई डॉक बनाया गया है, इसको बनाने में 1800 करोड़ रुपए का खर्च आया है और ये ड्राई डॉक हमको आने वाले 100 सालों में सुपर पावर ज़रूर बना देगा, क्योंकि यहीं पर हमारी नौसेना के लिए हैवी कैटेगरी के एयरक्राफ्ट कैरियर और शिप को बनाया जाएगा।